हेलो दोस्तों, मैं हूं विकास, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel pharma solution Adda में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम फीमेल के हेल्थ कंडीशन से रिलेटेड एक इशू के बारे में बात करेंगे, यानी फीमेल में होने वाली एक बीमारी है जिसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको बोर्ड पे दिख रहा होगा आज के वीडियो का टॉपिक हमने लिख रखा है और आज के वीडियो का टॉपिक है हमारे Dysmenorrhea। Dysmenorrhea फीमेल में होने वाला एक कंडीशन होता है जो कि पेनफुल Menstrual cycle के नाम से भी जाना जाता है, यानी पीरियड्स के समय फीमेल में जो पेन होता है उसे हम क्या बोलते हैं, Dysmenorrhea. लेकिन ये पेन कभी-कभी क्या होता है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। बहुत लोग इसको समझ में समझ नहीं पाते कि ये नॉर्मल पेन है या कोई हमारे हेल्थ से रिलेटेड कंडीशन है जो हमें किसी भी तरह की अलग कॉम्प्लिकेशंस को फेस करवा सकती है। तो हम बात करेंगे आज Dysmenorrhea के बारे में डिटेल में, Dysmenorrhea के टाइप्स, कौन-कौन से कंडीशन क्रिएट होते हैं, क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं और ये जो पेन होता है वो क्यों होता है, उसको कम कैसे किया जा सकता है या इससे कैसे बचा जा सकता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है, जैसा कि मैंने बताया, Dysmenorrhea। Dysmenorrhea फीमेल में होने वाला एक हेल्थ कंडीशन है जो कि कब होता है, जब उनमें मेंस्ट्रुअल साइकिल्स या उनका पीरियड्स जब भी होता है उस समय का। तो ये एक कंडीशन वो है जब हमारे यूटेरस में पेन होता है due to contraction of uterus, यानी यूटेरस का कॉन्ट्रैक्शन हो, होता है बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से पेन होता है। अब हम बात करेंगे यूटेरस क्या होता है। तो फ्रेंड्स यूटेरस में आपको पता है कि फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में यूटेरस का बहुत बड़ा रोल है। यूटेरस में ही, यूटेरस एक मस्कुलर ऑर्गन होता है जिसमें हमारे किसी भी फीमेल के अंदर एक बेबी या फीटस का ग्रोथ होता है। तो अब बात करते हैं उसका कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है। फ्रेंड्स Menstrual cycle के समय जो पेन होता है वो प्रोस्टाग्लैंडीन्स हमारे बॉडी में सिक्रीट होती हैं, उनकी वजह से ये पेन होता है और प्रोस्टाग्लैंडीन के सिक्रीशन की वजह से हमारे यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन होता है। इतने से हम हमें पेन नहीं होता, लेकिन अब जो कंडीशन है थोड़ा सा बदल जाएगी, उसके बारे में आप थोड़ा बारीकी से समझें कि जब हमारे बॉडी के अंदर कॉन्ट्रैक्शन मतलब प्रोस्टाग्लैंडीन का सिक्रीशन होगा तो हमारे यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन होना शुरू होगा और यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन हमारे जब किसी भी फीमेल को जब Menstrual cycle आता है तो उसका जो यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, ज़्यादा होने लगता है। तो यूट्रस के कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से जो यूट्रस का जो मसल्स है उस तक ऑक्सीजन या ब्लड सप्लाई जो ब्लड वेसल्स लेके जाती हैं या जो नसें लेके जाती हैं वो कॉन्ट्रैक्शन की वजह से दब जाती हैं, जिससे जो ऑक्सीजन का है या न्यूट्रिशन का जो सप्लाई है हमारे फीमेल के यूट्रस के मसल्स तक ले जो न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन लेके जाती हैं जो ब्लड वेसल्स, उनको क्या होता है, उनमें ब्लॉकेज आ जाती है, वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं, पूरी तरफ से दब जाती हैं, जिसकी वजह से वहाँ ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और वहाँ के टिश्यूज़ में पेन होना शुरू हो जाता है। तो due to deficiency of oxygen जो यूट्रस की मसल है वो उनमें पेन होना शुरू होता है। तो ये मैकेनिज्म पूरी तरह से काम करता है Dysmenorrhea के ऊपर, यानी प्रोस्टाग्लैंडिन का सिक्रीशन होगा, यूट्रस के मसल्स तक ऑक्सीजन की सप्लाई कम होने लगेगी क्योंकि यूट्रस ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट होने लगेगा और नसें दब जाएंगी, जिनकी वजह से ये पेन होता है। ये पेन मेंस्ट्रुअल साइकिल्स के बारह एक या दो दिन पहले शुरू हो जाती हैं और 12 से बहत्तर घंटे तक होती हैं, ये नॉर्मल होता है। अब बात करते हैं इसके कैटेगरी की। अब कौन सा कंडीशन सही है, अच्छा वाला है और कौन सा जो पेन होता है मेंस्ट्रुअल के साइकिल के समय वो खराब वाला है, इसके बारे में हम अलग अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको कि हमें किससे बचना चाहिए। देखिए इसके दो कैटेगरी हैं, एक है प्राइमरी Dysmenorrhea और दूसरा है secondary dysmenorrhoea. Friends, primary dysmenorrhoea में हमारा रिकरेंट पेन होता है, यानी पेन आएगा जाएगा आएगा जाएगा, इस तरह से चलता रहेगा जब तक हमारे किसी भी फीमेल के अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स का पीरियड चलता रहेगा तब तक। अब बात करते हैं उसके साथ साथ नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया जो कि 12 से बहत्तर घंटे के अंदर पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। ये है प्राइमरी Dysmenorrhea, यानी इससे ये आसानी से ठीक हो जाएगा और खुद आपको कुछ करना भी नहीं पड़ेगा, ये बॉडी का नॉर्मल फिजियोलॉजी है। अब बात करते हैं सेकेंडरी Dysmenorrhea की। सेकेंडरी Dysmenorrhea, इसमें भी पेन होगा आपको, पेन होने के साथ साथ नोजिया वॉमिटिंग जैसी कोई कंडीशन नहीं रहेगी। अब डिफरेंस यही आपको पता चलता है, इसमें नोजिया वॉमिटिंग और डायरिया जैसे सिम्टम्स नजर आ रहे थे, इसमें नोजिया वॉमिटिंग और डायरिया जैसे कंडीशंस नहीं है। अब कैसे पता करेंगे कि ये कौन सा कैटेगरी का है? अगर आपको किसी भी तरह की disease है, यानी किसी भी तरह का डिसऑर्डर है आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, तो क्या होगा, उससे जो पेन होगा वो आपके Menstrual cycle के समय, उससे किस कंडीशन में रखा गया, सेकेंडरी Dysmenorrhea में। या एक और कारण है, किसी भी इन्फेक्शंस वगैरह की वजह से अगर आपको Menstrual cycle में पेन हो रहा है, उसको सेकेंडरी Dysmenorrhea में रखा गया है। और इसमें सेकेंडरी Dysmenorrhea में मैंने बताया कि नोजिया, वॉमिटिंग या किसी भी तरह का आपको अदर सिम्टम्स देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये दो कैटेगरी हैं Dysmenorrhea या Painful periods का। अब बात करते हैं इसके कुछ कारण हैं, रिस्क फैक्टर्स हैं जो जो काम करते हैं इसके पेन को कॉज करने के लिए। देखिए अदर कॉजेज में हमने यहाँ पे लिख रखा है endometriosis, पहला कंडीशन है, ये एक टर्म है endometriosis. Endometriosis क्या होता है फ्रेंड्स? Endometriosis जो हमारा यूट्रस की लाइनिंग होती है अंदर बाहर वाली लाइनिंग वो मोटी हो जाती है, जो यूट्रस की लाइनिंग है बाहर की तरफ डेवलप होना शुरू हो जाती है, उसको endometriosis बोलते हैं। और एडिनो एडिनोमायोसिस यहाँ पे लिख रखा है। एडिनोमायोसिस का मतलब यूट्रस की जो इनर लाइनिंग है वो थिक होने लगती है, मोटी होने लगती है, जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्शन होने पे उसमें ऑक्सीजन का सप्लाई नहीं हो पाता, जिसकी वजह से ये दोनों कंडीशन कॉज होते हैं और फाइनली Dysmenorrhea कॉज करते हैं, पेनफुल पीरियड्स कंडीशन कॉज करते हैं। अगला है PIDS यानी कि पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease, यानी अगर किसी भी तरह का पेल्विक इन्फ्लामेटरी disease है, जैसे कि सर्विक्स के जो लेयर्स होते हैं वो अगर पतले हैं और या उनमें कोई इन्फेक्शन है तो आपको Dysmenorrhea का कंडीशन होगा, यानी कि Painful periods होंगे। और फाइब्रॉइड्स, ये सबसे मेजर कॉजेज हैं Dysmenorrhea के। यानी फाइब्रॉइड्स क्या हैं? फाइब्रॉइड्स मीन्स आपको किसी भी तरह का ट्यूमर वगैरह अगर आपके यूट्रस में या किसी आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में किसी भी तरह का ट्यूमर है तो उसे क्या बोला जाता है? फाइब्रॉइड्स बोला जाता है। अब ये तीन चार कंडीशंस के बाद इसका एग्जामिनेशन कैसे होता है, कैसे हम इसको डायग्नोज करते हैं, कैसे हमें पता चलेगा, तो डायग्नोसिस में हम अल्ट्रासाउंड करवाते हैं अपने एब्डोमेन कैविटी का, और पेल्विक एग्जामिनेशन में एक माइक्रोस्कोपिक कैथेटर होता है जिसको हम डॉक्टर फीमेल के यूट्रस तक इंसर्ट करके पूरी तरह से एग्जामिन करते हैं, देखते हैं कि किसी भी तरह का कोई अल्ट्रेशन तो नहीं है, किसी भी तरह का कोई बीमारी तो नहीं है अंदर। तो ये थे इसके डायग्नोसिस करवाने के। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की और क्या प्रिकॉशन लेके हम इस दर्द को कम कर सकते हैं। तो देखिए, पहला है आइबुप्रोफेन नामक एक ड्रग है जो एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स होती है, यानी इस कैटेगरी की ड्रग है, एनसेड्स है, non steroidal anti inflammatory drugs. यानी अगर किसी भी आ, आ, ये इसको अगर खिलाने से इन्फेक्शंस भी कम होगा, इन्फ्लामेशन भी कम होगा और साथ ही साथ पेन भी कम होगा। और अदर पेन किलर में आप पैरासीटामोल खा सकते हैं, आपको पेन में राहत होगा। अब बात करते हैं कुछ प्रिकॉशंस की जिसको लेके आप इसका पेन कम कर सकते हैं। पहला है रेस्ट when needed, यानी जब आपको ज़रूरत हो आप अच्छे से रेस्ट करिए, यानी किसी भी फीमेल्स के पीरियड्स के दौरान उसको हैवी वर्क नहीं करना चाहिए, उसको एकदम आराम करना चाहिए जिससे उसका पेन कम होगा। और है कैफीन जैसी चीज़ें, यानी चाय कॉफ़ी, ये सब चीज़ें आपको नहीं इंसर्ट अपने बॉडी के अंदर नहीं लेनी है कुछ दिनों तक जब तक पीरियड्स हैं, तो आप Dysmenorrhea जैसी कंडीशन से राहत पा सकते हैं। अगला है कब एक बहुत ही अच्छी थेरेपी है, यानी अगर आप एक हॉट बॉटल वाटर लें और उसको एक पानी के बॉटल में बंद करके रख लें और उसको अपने बैक पे यानी अपने लोअर बैक पे रख के उसको आप मसाज करें तो भी आपका पेन बहुत कम होगा। और एक और है, अगर आपके पास हॉट पैड है, यानी ऐसे कुछ गर्म पट्टी टाइप का, उसको अगर आप अपने लोअर एब्डोमेन में रखेंगे तो उससे भी आपको पेन से राहत मिलेगी।
ये था Dysmenorrhea यानी Painful periods. वुमेन्स में और या फीमेल्स में ये कंडीशन बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा था, तो इसलिए हमने इस टॉपिक पर ये वीडियो बनाया ताकि जितने भी फीमेल्स हैं या जितने भी वुमेन्स हैं इस कंडीशन से अवेयर हो सकें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड हम किसी भी इशू के बारे में अगर बात करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर जाए। Thank you so much.